तो Introduction To Java के बहुत सारे टॉपिक्स को हमने ऑलरेडी कवर कर लिया है। आज के इस वीडियो में इसके अगले कुछ टॉपिक्स पे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो जिस टॉपिक्स को हम आज डिस्कस करेंगे, सबसे पहले हम उन टॉपिक्स को देख लेते हैं कि किन-किन टॉपिक पर आज हमारा जो ये वीडियो है वो डिस्कस होने वाला है। तो लर्निंग स्कोप जिसे हम लोग कहते हैं, जो हम लोग पढ़ने वाले हैं आज इस ट्यूटोरियल में, वो सबसे पहला पॉइंट है Java reserved words. The second one is types of Java programs and the third basic structure in Java programming and the last one that is output statement in Java program. तो इन चार टॉपिक्स को हम आज इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहला topic Java Reserved Words के साथ हमारे ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो Java Reserved Words का अगर बात करें तो ये एक नॉर्मली वर्ड होता है, बहुत सारे वर्ड्स होते हैं ऐसे जावा के, अ, programming language में। जब जावा के programming language को, अ, जेम्स गॉसलिंग और उनके टीम ने डेवलप किया होगा, उसी वक्त उनके, अ, programming language में कुछ वर्ड्स को रिजर्व्ड रखा गया है जिनका पर्टिकुलर कुछ मीनिंग होता है, स्पेशल मीनिंग होता है, और उन वर्ड्स को हम अपने अकॉर्डिंग यूज़ नहीं कर सकते। यानी हमें कुछ रेस्ट्रिक्शंस दे दिए जाते हैं कि हम उन सारे लिस्टेड वर्ड्स को अपने अकॉर्डिंग, अपने ज़रूरत के हिसाब से यूज़ नहीं कर सकते, और उन वर्ड्स को हम कहते हैं Java Reserved Words, या उन्हें कभी-कभी हम कीवर्ड्स भी कहते हैं। ठीक है, तो इसे अगर डेफिनेशन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो वो हम देख लेते हैं कि जो कि आपके नोट्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। So Java reserved words और the words which carry a special meaning to the system compiler. हमारे सिस्टम कंपाइलर का क्या मतलब है यहाँ पर? तो हमारे java programming में दो बहुत इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर वर्क करता है। पहला होता है system compiler and the second one is the interpreter. और इनका वर्क क्या है, I think आपको लास्ट वीडियो में समझ में आया होगा। तो इन सिस्टम कंपाइलर के लिए इन वर्ड्स का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। ये जो कंपाइलर होता है वो इन रिजर्व्ड वर्ड्स को समझता है, यानी कि इनके जो स्पेशल मीनिंग्स हैं वो सिस्टम कंपाइलर के लिए ही एक्चुअली डिज़ाइन किया गया है, ताकि सिस्टम कंपाइलर जो है वो उन वर्ड्स को समझ करके एग्जीक्यूट करवा सके। यानी कि इनका समथिंग, uh, सब स्पेशल मीनिंग होता है जो, uh, ओनली फॉर कंपाइलर ही अंडरस्टूड करता होगा, राइट। और इसे अपने अकॉर्डिंग हम लोग, uh, मीनिंग चेंज नहीं कर सकते। These words are basically used for writing a Java statement. Obvious सी बात है कि अगर Java Reserved Words हैं तो उनका इस्तेमाल हम जावा के, अ, कोडिंग्स को या जावा के स्टेटमेंट्स को लिखने के लिए ही इस्तेमाल करेंगे, ऑब्वियस सी बात है।
And such words can not be used for naming a variable in the program. ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि हम इन वर्ड्स का इस्तेमाल प्रोग्राम में वेरिएबल के तौर पर नहीं कर सकते। यानी कि वेरिएबल क्या होता है, सबसे पहले ये बात कर लेते हैं, एक ब्रीफ डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं इसके बारे में, वेरिएबल के बारे में, और इसका जो ब्रॉडली डिस्क्रिप्शन होगा वो हम लोग अगले वीडियोस में देख लेंगे। फिलहाल इसके बारे में थोड़ा ब्रीफ देख लेते हैं कि नॉर्मली आपको पता होगा कि हमारा जो जावा का programming language है वो एक सॉफ्टवेयर डेवलप करने के लिए यूज़ होता है। और नॉर्मली एक सॉफ्टवेयर क्या करता है, आपके द्वारा इनपुट किए हुए डेटा को प्रोसेस करता है और उसके अकॉर्डिंग रिजल्ट को दिखाता है। तो हम जो डेटा इनपुट करेंगे उस डेटा को इनपुट करने के लिए और इनपुट करके स्टोर करके रखने के लिए हमें एक मेमोरी कंटेनर चाहिए होता है और उस मेमोरी कंटेनर को ही हम वेरिएबल कहते हैं, ठीक है। और उस मेमोरी को हम पर्टिकुलर किसी नाम से इंडिकेट करते हैं। किसी वेरिएबल को, किसी मेमोरी स्पेस को, मेमोरी कंटेनर को हम एक नाम से इंडिकेट करते हैं और उसी नाम को हम वेरिएबल भी कह सकते हैं। नॉर्मली उस नाम को आइडेंटिफायर कहा जाता है, लेकिन हम यहाँ पर वेरिएबल मतलब उस मेमोरी को हम वेरिएबल कह रहे हैं। तो उस मेमोरी को जो इंडिकेट करेगा तो हमको तो उस वेरिएबल को पहचानने के लिए क्या करेंगे, हमें उस इंडिकेटर का ही यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि हम तो मेमोरी को देख नहीं पाएंगे ना। तो हमें क्या करना पड़ेगा, उस वेरिएबल के नाम को ही यूज़ करना पड़ेगा। एनीवेज, तो उस वेरिएबल के नाम के जगह पर हम किसी रिजर्व्ड वर्ड को नहीं रख सकते। यानी सपोज कर लेते हैं मेरा वेरिएबल ए है तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ए नाम का कोई रिजर्व्ड वर्ड्स जावा में प्रेजेंट नहीं है। लेकिन हम आगे वीडियो में देखेंगे कुछ ऐसे हमारे पास वर्ड्स हैं जो जावा में ऑलरेडी रिजर्व्ड हैं और जिनके स्पेशल मीनिंग है, उन वर्ड्स को हम किसी वेरिएबल के नाम के तौर पर इस्तेमाल नहीं कर सकते। Some of the reserved words और द कीवर्ड्स, जिसे हम कीवर्ड्स भी कहते हैं, मैंने आपको इस वीडियो का शुरुआत में कहा था कि Java Reserved Words को कीवर्ड्स भी कहा जाता है। तो उनके कुछ लिस्ट हम यहाँ पर बनाकर रखे हैं, देखिए एक टेबल के फॉर्म में, जो आपको एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन देगा कि कौन-कौन से रिजर्व्ड वर्ड्स या कीवर्ड्स हमारे प्रेजेंट हैं जावा के programming language में। तो देखें हमारे पास टोटल थर्टी, यहाँ पर फिलहाल टोटल थर्टी कीवर्ड्स प्रेजेंट हैं। अगर नॉर्मली देखा जाए तो पूरे जावा में टोटल forty eight, total forty eight, total forty eight keywords present है जावा के programming language में। बट यहाँ पर फिलहाल हम थर्टी कीवर्ड्स ही लिखे हैं आपके पास, टोटल थर्टी कीवर्ड्स है।
एक दो तीन चार पाँच छः और एक दो तीन चार पाँच, six five thirty, thirty keywords है। Case is a keyword, do, try, for, long, catch, इन सारे वर्ड्स का, इनमें से मैक्सिमम वर्ड्स को आप यूज़ करोगे अपने जावा के प्रोग्रामिंग करते वक्त। यानी कि जब आप कोडिंग करोगे, प्रोग्रामिंग करोगे, सीखोगे, उस वक्त आपको इन सारे वर्ड्स को इस्तेमाल में लाना है। खैर, इनके बारे में उसी वक्त हम लोग जानेंगे कि किस वर्ड का क्या मतलब है। तो हम बढ़ जाते हैं आगे। नेक्स्ट हमारा क्या है टॉपिक डिस्कस करने लायक, तो नेक्स्ट टॉपिक हमारा था different types of Java programming, कि जावा का जो programming language है उसके मदद से हम कितने तरह के अलग-अलग प्रोग्रामिंग कर सकते हैं। तो देखें, जावा के मदद से हम बेसिकली दो तरह के प्रोग्रामिंग ही कर सकते हैं। पहला होता है Java application and the second one is Java applet. तो क्या होता है Java application एंड क्या होता है java applet, चलिए देख लेते हैं। तो Java application is a Java program developed by the users that run stand alone in a client और सर्वर। मतलब क्या हुआ इसका, देखें, Java application जो है वो एक जावा प्रोग्राम होता है। नॉर्मली जावा के programming language के मदद से डेवलप किया गया एक सॉफ्टवेयर होता है java application, जिसका यूज़ कहाँ होता है, किसी स्टैंड अलोन कंप्यूटर में किया जाता है या स्टैंड अलोन सिस्टम में किया जाता है। स्टैंड अलोन सिस्टम का मतलब क्या होता है कि हम इन सॉफ्टवेयर को इंटरनेट के थ्रू एक्सेस नहीं कर सकते, इसे किसी सिस्टम में ऑफलाइन यूज़ किया जाता है, किसी सिस्टम में इसे ऑफलाइन यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और एक नेक्स्ट हमारा हमारे पास जो प्रोग्रामिंग का टाइप है जावा के, वो है Java applet. And applet is a programming written program written in the Java programming language that can be included in an HTML page. तो एपलेट वैसे वैसे प्रोग्रामिंग को कहा जाता है जिसमें जिसको हम लोग एक्चुअली बोला जाए तो इंटरनेट के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। वेब ब्राउज़र में भी इसे एक्सेस करना पॉसिबल होता है। वैसे वैसे एप्लीकेशंस को हम लोग कहते हैं java applet, ठीक है। यानी कि Java application जो होता है वो किसी एक सिस्टम स्टैंड अलोन कंप्यूटर के लिए होता है, इसमें हम लोग इंटरनेट की मदद से उसे एक्सेस नहीं कर सकते। बट java applet जो होता है ये इन्हें हम इंटरनेट एपलेट भी कहते हैं, यानी कि इसे हम लोग किसी भी वेब ब्राउज़र के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले टॉपिक पर। हमारा अगला टॉपिक है basic structure in Java programming. देखिए, हम जितने भी आपके पास टॉपिक रख रहे हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी ब्रीफ में और काफ़ी ब्रीफ में ही लेकिन काफ़ी सटीक इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। लंबा चौड़ा पेज का कुछ ऐसा लिख करके आपको समझाना आपके लिए भी कन्फ्यूज़न बढ़ जाएगा, इसीलिए हम पॉइंट वाइज आपको इसको समझाने का कोशिश कर रहे हैं। तो देख लें basic structure in Java programming. Java programming को लिखने का तरीका क्या होता है या उनमें कौन-कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट होते हैं, क्या-क्या ऐसे टर्म आते हैं जावा के प्रोग्रामिंग में, उसे देख लेते हैं।
तो सबसे पहला टॉपिक आता है, देखिए, The basic structure of writing a program in Java is entirely different from the other languages. Obvious सी बात है कि जावा एक programming language है जो कि बाकी programming languages से बहुत डिफरेंट है। तो ऑब्वियस सी बात है इन्हें लिखने का जो तरीका होगा वो भी बाकी programming languages से बहुत अलग होगा। सही बात है ये। So it is essential to know the following points that while writing a Java programming. तो हमें कुछ नीचे में अलग-अलग टर्म्स है जो जावा के प्रोग्रामिंग में बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली यूज़ होता है। सबसे पहला पॉइंट है comments in java. तो the comment statement is non executable statement in Java. क्या होता है कमेंट? कमेंट वो सारे स्टेटमेंट होते हैं जिन्हें हम जावा के प्रोग्रामिंग के दौरान एग्जीक्यूट नहीं कर सकते, यानी ये उस प्रोग्राम का हिस्सा नहीं होता है। तो अगर कोई भी लाइन ऑफ स्टेटमेंट किसी प्रोग्राम का हिस्सा नहीं है तो हम उसे यूज़ क्यों करें? मैं आपको उसे भी बताऊंगा, कोई दिक्कत वाला बात नहीं है। आप बस हैव सम पेशेंस, मैं आपको सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप मेथड से क्लियर करूंगा। एक प्रोग्राम देखेंगे बेसिक, उसमें आपको हम सब कुछ समझाएंगे कि कमेंट का यूज़ क्यों किया जाता है अगर वो नॉन एग्जीक्यूटेबल स्टेटमेंट है तो। नॉन एग्जीक्यूटेबल का मतलब होता है कि हम, अ, किसी भी स्टेटमेंट को अगर हम कमेंट डिक्लेयर करते हैं तो उसे हम रन नहीं कर सकते, यानी कि वो हमारे एक्चुअल प्रोग्राम का हिस्सा नहीं रहता है। The next one is the declaration of class. That is the most important part of any Java programming. Class, class का डिक्लेयर करना बहुत ज़रूरी होता है। विदाउट क्लास डिक्लेरेशन आप प्रोग्रामिंग लिख ही नहीं सकते। So it contains the word access specifier. Access specifier क्या होता है? देखें, हमारे पास बेसिकली आपके फिलहाल पढ़ने के लिए तो तीन तरह के हमारे पास कह सकते हैं कि एक्सेस स्पेसिफायर है। इसके अलावा भी हालांकि और दो एक्सेस स्पेसिफायर होता है, बट हम अभी फ़िलहाल तीन ही आपको बता रहे हैं। एक होता है पब्लिक, एक होता है प्राइवेट, एक होता है प्रोटेक्टेड। क्या होता है ये एक्सेस स्पेसिफायर मैं आपको आने वाले वीडियोस में बताऊंगा। फिलहाल इतना जान लें कि किसी भी क्लास के अंदर बहुत सारे वर्ड्स होते हैं, स्टेटमेंट होता है, एक्सेस स्पेसिफायर होता है, ठीक है। It also define the keyword class which is followed by a meaningful class name. सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है, क्लास को डिक्लेयर करना पड़ता है और उस क्लास का एक मीनिंगफुल नाम दिया जाता है। क्या, क्या होता है मीनिंगफुल नाम? अगर आप कोई एक प्रोग्रामिंग लिख रहे हो दो नंबर को मल्टीप्लिकेशन करने के लिए, तो आपको उस क्लास का नाम मल्टीप्लाई देना ज़्यादा अच्छा होगा, ताकि यूज़र को समझ में आए कि आपका ये प्रोग्राम क्या करने वाला है, किस वर्क को फंक्शनलाइज करने वाला है, इससे पता चलता है। तो इसलिए कहा गया है ऐसा कि क्लास का नाम हमेशा एक मीनिंगफुल ही नाम रहना चाहिए। ऐसा कन्वेंशन है, ऐसा कोई नियम हार्ड एंड फास्ट नहीं है कि आपको मीनिंगफुल नाम ही देना है। आप समथिंग अपने हिसाब से कुछ भी नाम दे सकते हो, राइट। <coughs> If you are writing a program to find the sum of two number, example के तौर पर कि if you are writing a program to find the sum of two numbers, then it could be written as, अगर आप दो नंबर को ऐड करने के लिए एक प्रोग्राम लिख रहे हो, दो नंबर को एंटर करना है, उसे ऐड करना है और रिजल्ट को प्रिंट करना है, तो उसके लिए आप किस तरह से प्रोग्राम लिखोगे वो आपको मैं दिखाने वाला हूँ। पब्लिक, उसके लिए आपको सबसे पहले क्लास डिक्लेयर करना पड़ेगा, ऑब्वियस सी बात है। क्लास सबसे पहले डिक्लेयर करना पड़ता है किसी भी प्रोग्रामिंग को लिखने के सबसे पहले। तो उसको क्लास को कैसे डिक्लेयर किया जाएगा, तो उसके क्लास डिक्लेयर करने के लिए सबसे पहले आपको उसका एक्सेस स्पेसिफायर हमेशा आप पब्लिक यूज़ करोगे फिलहाल, ठीक है। पब्लिक क्लास और उसके बाद क्लास का नाम। क्लास इज़ अ कीवर्ड, आपको मैंने पिछला वाला स्लाइड में दिखाया था बहुत सारे कीवर्ड्स के नाम, उनमें क्लास भी एक कीवर्ड था। तो जैसा है वैसा ही आपको लिखना होगा। अगर सी स्मॉल है, एल स्मॉल है, ए स्मॉल है और डबल एस स्मॉल है तो आपको भी सारी चीज़ें एज इट इज़ यूज़ करनी है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा कीवर्ड और ये जो सम लिखा हुआ है ये हमारा क्लास का नाम है। सम क्लास का नाम क्यों लिया है, क्योंकि हम दो नंबर को ऐड करने का प्रोग्रामिंग करने वाले हैं, ठीक है। Alright, conventionally the class name starts with an upper case letters. ऐसा माना जाता है कि हमेशा ऐसा सही माना जाता है कि अगर आप किसी भी क्लास के नाम को कैपिटल लेटर से स्टार्ट करते हो तो ये बहुत अच्छा होगा। किसी भी क्लास के नाम को कैपिटल लेटर से शुरू करना चाहिए, है ना। ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट नियम नहीं है कि आपको कैपिटल लेटर से स्टार्ट नहीं करोगे तो कुछ मिस्टेक होंगी, ऐसा कोई नहीं है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे के टॉपिक्स पर डिस्कशन करने। तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है? नेक्स्ट टॉपिक हमारा है डिक्लेरेशन ऑफ मेन फंक्शन। यानी कि जब क्लास बन जाएगा, आप कमेंट डिक्लेयर कर दिए, क्लास आपने बना लिया, इसके बाद क्लास के बाद क्या आएगा, मेन फंक्शन। और ये सारी चीज़ें कहाँ लिखी रहती है, कैसे लिखते हैं, मैं सारी चीज़ों पर डिस्कशन करूँगा। फिलहाल तो आप सुनिए और हाँ समझना चाहिए कि ऐसे कुछ टॉपिक्स हमारे आने वाले हैं। इन नाम को ग्रास्प करिए, अंदर ही अंदर अपने आप माइंड में फीड करिए कि हाँ ऐसे कुछ स्टेटमेंट हमें मिलने वाले हैं। बाकी प्रोग्रामिंग तो हमारे पास है ही। So the main function encloses the programming statement within the opening and closing curly braces. Main function जो होता है उसमें सारे स्टेटमेंट लिखे जाते हैं। हमारे कोडिंग के जो एक्चुअल स्टेटमेंट है वो उस मेन फंक्शन के अंदर ही लिखा जाता है। और मेन फंक्शन स्टार्ट होता है हमेशा कर्ली ब्रैकेट्स ओपनिंग और कर्ली ब्रेसेस क्लोजिंग, यानी opening curly brace and closing curly brace के साथ ये पूरा फंक्शन को लिखा जाता है। जैसे कि ये जो हमारा पहला वाला दिख रहा है ये है ओपनिंग कर्ली ब्रेस और ये दूसरा वाला जो है ये है हमारा क्लोजिंग कर्ली ब्रेस, ठीक है। मैं आपको एग्जांपल दिखाऊंगा करके।
नेक्स्ट हमारे पास नोट करने लायक कुछ बातें हैं। पहला नोट करने वाला बात क्या है कि the termination of each statement must be indicated with a semicolon. हम जितने भी स्टेटमेंट लिखेंगे मेन फंक्शन के अंदर, उन सारे स्टेटमेंट के ख़त्म होने के बाद हमें सेमीकोलन देना चाहिए। इससे क्या होता है कि जावा को ये बात समझ में आता है कि आपने जो लाइन ऑफ स्टेटमेंट लिखा है वो ख़त्म हो चुका है, अब दूसरा लाइन को एग्जीक्यूट करना है। अगर आप सेमीकोलन नहीं देते हो तो जावा को समझने में दिक्कत होता है कि लाइन ऑफ स्टेटमेंट ख़त्म हुआ है कि नहीं हुआ है। ऑलराइट, इसीलिए हमेशा स्टेटमेंट्स के लास्ट में आपको सेमीकोलन देना जरूरी होता है। The class name must be a Java, must not be a Java reserved word. Class का नाम कभी भी आपको जावा के रिजर्व्ड वर्ड्स नहीं रखने हैं, यानी कि कीवर्ड्स को आपको एज अ क्लास का नाम नहीं लेना है। Next one is what? As far as possible the class name should be meaningful and relevant to the program. तो क्लास का नाम कोशिश करना है कि एक मीनिंगफुल हो और उस प्रोग्राम से रिलेटेड कोई क्लास का नाम हो, ऐसा माना जाता है, ऐसा होना चाहिए, ऐसा होने से अच्छा होता है। ठीक है, यानी क्लास का नाम उस क्लास के प्रोग्राम में होने वाले सारे जितने भी प्रोग्रामिंग उसमें लिखेंगे हम लोग, जो या, यानी कि जिस टॉपिक पे हम प्रोग्रामिंग कर रहे हैं उसके बिहाफ में उसके रिलेटेड एक नाम होना चाहिए आपका क्लास का नाम। ऑलराइट स्टूडेंट, तो बढ़ जाता है हम लोग अपने नेक्स्ट टॉपिक पर। तो नेक्स्ट टॉपिक क्या होगा? नेक्स्ट टॉपिक हम लोग देखेंगे एक एग्जाम्पल प्रोग्राम, जहां हम लोग जो अभी अलग-अलग टर्म्स के बारे में डिस्कस किए, हमें अब ये देखना है कि वो टर्म्स दिखने में कैसे होते हैं, लिखते कैसे हैं उन टर्म्स को। तो सबसे पहला लाइन जो दिख रहा है देखें, a program to find the sum of two number, ये क्वेश्चन है। ये मेरा क्वेश्चन है कि दो प्रोग्राम आपको नंबर ऐड करने हैं, मतलब कि इंटर करने हैं और उन्हें ऐड करके प्रिंट करना है। तो इसे देखें, इस लाइन को मैंने शुरू में दो स्लैशेस से स्टार्ट किया है, दो स्लैश का इसमें इस्तेमाल किया गया है, डबल स्लैश का इस्तेमाल किया गया है, राइट। क्यों इस्तेमाल किया गया डबल स्लैश का, इसका कोई वजह होगा, मैं आपको वजह बताऊंगा। आगे देखें, public class sum, curly bracket open हुआ है, कर्ली ब्रैकेट क्लोज हुआ है। देखें ये क्लास कीवर्ड हो गया हमारा और ये उसका नाम हो गया क्लास का, और इसके आगे में एक्सेस स्पेसिफायर लगाया गया है। और हमने आपको बताया था कि क्लास शुरू होगा ओपनिंग कर्ली ब्रैकेट और खत्म होगा क्लोजिंग कर्ली ब्रैकेट। अब देखते हैं अब इसके अंदर में क्या होता है। इसके अंदर में पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, यानी कि मेन मेथड हमारा इसके अंदर में लिखा जाता है। मेन मेथड लिखने का तरीका क्या है, तो देखें पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, अंदर में स्ट्रिंग ए आर जी एस और फिर स्क्वायर ब्रैकेट, फिर सबसे स्मॉलेस्ट ब्रैकेट क्लोज। तो ये हो गया Basic structure जो हर एक प्रोग्राम में कॉमन होता है। आप जावा में जितने भी क्लासेस बनाओगे उन सारे क्लास में ये सारी चीज़ें सिमिलैरिटी होगी, बस एक चीज़ डिफरेंट होगा, वो होगा क्लास का नाम। क्लास का नाम आपके क्लास के प्रोग्राम में के अकॉर्डिंग ही दिया जाता है।
इसके अंदर में क्या होगा, तो इस मेन मेथड के अंदर में, इस मेन मेथड के अंदर में सारे स्टेटमेंट लिखे जाएंगे। जो भी हमारा एक्चुअल में काम होगा इस प्रोग्राम में वो इसी मेन मेथड के अंदर लिखा जाएगा। For example integer I A equal to ten and B equal to fifteen and C equal to zero. तो ये I N T क्या है ये मैं बताऊंगा आपको बाद में। फिलहाल आप इस प्रोग्राम को ऑब्जर्व करें कि यहाँ पर एक वेरिएबल लिखा गया है, ये ए एक वेरिएबल है जिसके अंदर में हम टेन स्टोर कर रहे हैं, बी भी एक वेरिएबल है जिसके अंदर में फिफ्टीन स्टोर किया जा रहा है, और सी एक वेरिएबल है जिसके अंदर में जीरो स्टोर किया जा रहा है। अब क्या करेंगे, इन दोनों नंबर को ऐड करना है हमें, यानी कि ए प्लस बी यानी फिफ्टीन प्लस टेन, इन दोनों नंबर को हमें करना है ऐड। और ऐड करने के बाद कहीं ना कहीं तो मुझे उस रिजल्ट को स्टोर करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, उसके लिए हमने एक वेरिएबल लिया है, उस वेरिएबल का नाम है सी। देखें तो लिखेंगे c is equal to A plus B, यानी ए का वैल्यू टेन और बी का वैल्यू फिफ्टीन, दोनों जब ऐड हो जाएगा तो कहाँ स्टोर हो जाएगा, दोनों जाकर के सी के अंदर में स्टोर हो जाएगा। और अल्टीमेटली सी को हम लोग कर देंगे प्रिंट। अब देखें यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट हम टॉपिक्स को डिस्कस करने वाले हैं। देखें सबसे पहला हमारा जो येलो कलर में डबल स्लैश के साथ लिखा हुआ स्टेटमेंट है उसे हम लोग कमेंट कहते हैं। एंड द सेकंड वन जो क्लास लिखा हुआ है ये एक कीवर्ड है। The third one is the public लिखा हुआ है, ये एक एक्सेस स्पेसिफायर है। हर एक टॉपिक को हम बताएंगे आपको कि एक्सेस स्पेसिफायर क्या होता है, कीवर्ड क्या होता है, क्लास क्या होता है, हर एक चीज़ बताएंगे। आगे देखें सम नाम का जो हमारा लिखा हुआ है वो है हमारा क्लास का नाम, सम मेरा क्लास का नाम है। अगला हमारा है पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, ऑब्वियस सी बात है ये हमारा मेन मेथड है, मेन फंक्शन है, तो यहाँ लिखा हमने declaration of main function, main function हमने यहाँ पर बनाया। And the next one is the variable declaration, मतलब जो हम लोग यहाँ वेरिएबल लिए हैं ए और बी के अंदर में दस और पंद्रह, इन्हें हमको डिक्लेयर करना पड़ा, यहाँ बताना पड़ा जावा को कि हाँ मेरे पास ए नाम का एक मेमोरी है, बी नाम का एक दूसरा मेमोरी है, तो ए के अंदर में टेन स्टोर है और बी के अंदर में फिफ्टीन स्टोर है, तो ये जावा को बताना पड़ा आपको। और अल्टीमेटली आपने दोनों को ऐड कर दिया और उसको स्टोर कर दिया सी के अंदर और सी को लास्ट में प्रिंट कर दिया। प्रिंट करने के लिए देखें यहाँ हमने कुछ स्टेटमेंट लिखा है, इसे हम लोग कहते हैं output statement. ये जो प्रिंट करने के लिए स्टेटमेंट लिखा हुआ है इसे हम लोग कहते हैं output statement. क्या कहते हैं इसे हम लोग? Output statement. तो ठीक है, आपको ये वीडियो में यानी कि इस स्लाइड में आपको इस बात के बारे में तो पता चल गया कि कमेंट कैसा दिखता है या क्लास का नाम कैसा होता है, पूरा स्ट्रक्चर कैसा होता है प्रोग्रामिंग का जावा में। आपको उम्मीद करेंगे ये समझ में आया होगा। बढ़ जाते हैं आज के लास्ट टॉपिक पर, और हमारा लास्ट टॉपिक होगा, अच्छा लास्ट टॉपिक डिस्कस करने के पहले हम दो पॉइंट और देख लें। देख रहे हैं जैसे कि हमने यहाँ पर एक पॉइंट हो गया ये और दूसरा पॉइंट हो गया ये। तो पहला पॉइंट क्या है? पहला पॉइंट है opening and closing of a class. यहाँ पर क्लास ओपन हुआ है, यहाँ पर क्लास क्लोज हो गया।
यह क्या है, दो नंबर पॉइंट, दो, दो नंबर पॉइंट हमारा है opening and closing of main function. ये ओपनिंग और ये क्लोजिंग, ये दोनों उसका मेन फंक्शन का ओपनिंग है और ये मेन फंक्शन का क्लोजिंग है। ऑलराइट, चलिए अब बढ़ जाते हैं आज के लास्ट टॉपिक पर। आज का हमारा लास्ट टॉपिक है output statement in Java programming, कि हम किसी भी मैसेज को, कोई भी वैल्यू को कैसे प्रिंट करते हैं जावा में। तो देखें उसके लिए कुछ हमारे पास स्टेटमेंट है, कुछ कोड है हमारे पास। वो कोड कैसा होता है देखें, वो कोड हमारा है system dot out dot print और फिर दो ब्रैकेट फिर सेमीकॉलन। ये पूरा स्टेटमेंट है किसी भी डेटा को प्रिंट करने के लिए। और सिस्टम में एस कैपिटल है, बाकी सब स्मॉल है, फिर ओ कैपिटल स्मॉल है, ओ यू स्मॉल है, टी स्मॉल है, फिर प्रिंट का हर एक डेटा, हर एक लेटर स्मॉल है। तो यहाँ पर ये सारे कीवर्ड है, सिस्टम भी एक कीवर्ड है, आउट भी एक कीवर्ड है और प्रिंट भी एक कीवर्ड है। और ये हो गया हमारा वो स्टेटमेंट जो किसी भी डेटा को प्रिंट करने में हमें मदद करेगा। तो the above statement is used to print a single line message, लेकिन इसका इस्तेमाल किया जाता है सिर्फ एक लाइन ऑफ मैसेज प्रिंट करने के लिए। अगर मेरे पास सपोज करो चार लाइन का मैसेज है तो हमें चार बार लिखना पड़ेगा इसको, जो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। उसके लिए मेरे पास क्या है तरीका, उसके लिए मेरे पास तरीका है system dot out dot print L N. L N नाम का एक नया स्टेटमेंट ऐड हो गया है। तो एल एन का मतलब क्या होता है, एल एन का मतलब होता है, एल एन का मतलब होता है चेंज, चेंज लाइन, लाइन को चेंज करना ही हमारा है एल एन का काम। यानी कि system dot out dot print और system dot out dot print L N both are same function, but इसमें हम लोग सिंगल लाइन प्रिंट कर सकते हैं और इसमें मल्टीपल लाइन प्रिंट कर सकते हैं, है ना। बस फर्क अगर है तो इतना सा ही फर्क है। तो अब हम लोग बढ़ जाते हैं आगे। The above statement is used to print a multi-line message by changing the lines. अलग अलग लाइन में मैसेज को प्रिंट करवाने में ये कैपेबल है। एल एन, एल एन लगा देते हैं लास्ट में। तो एग्जाम्पल देख लेते हैं। System dot out dot print, उसके अंदर लिखा है मैंने एक मैसेज हेलो वर्ल्ड। आपको बता दूं कि कोई भी मैसेज, कोई भी मैसेज अगर आपको प्रिंट करना है तो उसे उस ब्रैकेट के अंदर में डबल कोट्स के अंदर रखना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर डबल कोट है, एक यहाँ डबल कोट है और एक यहाँ डबल कोट है। इन डबल कोट्स के अंदर में आपको लिखना होगा जो आपको प्रिंट करना है।
हेलो वर्ल्ड आपको प्रिंट करना है तो इसके लिए आपने उसके बीच में लिख दिया। अब इससे क्या होगा, सिंगल एक ही मैसेज है तो ये मैसेज स्क्रीन पे एज इट इज प्रिंट होना चाहिए। आगे क्या है हमारे पास, देखिए system dot out dot print welcome to Java program, ये दूसरा मेरा लाइन है और दोनों में ही देखें एल एन लगा हुआ नहीं है। तो अगर हम इन्हें एग्जीक्यूट करेंगे तो मेरे पास जो आउटपुट आएगा वो कुछ ऐसा आएगा, hello world welcome to Java program. साथ में ही एक ही लाइन में ये सारे मैसेज प्रिंट हो जाएंगे। लेकिन अगर हम चाहते हैं कि नहीं एक साथ सारे मैसेज प्रिंट ना हो तो हम अपने लाइन को भी कर सकते हैं चेंज। कैसे चेंज करेंगे उसके लिए हम लोग एल एन का इस्तेमाल कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए देखें system dot out dot print L N hello world and system dot out dot print L N welcome to Java. इसके लिए क्या किया जाता है, सेम स्टेटमेंट लिखेंगे और जब इसे एग्जीक्यूट करेंगे तो क्या होगा देखें, आउटपुट आपका आएगा हेलो वर्ल्ड और उसके नेक्स्ट लाइन में आएगा वेलकम टू जावा प्रोग्राम। बात समझ में आया? तो ये जो एल एन है ये हमें लाइन को चेंज करने में मदद करता है। हमारे पास multiple line of comment statement है प्रिंट करने के लिए, तो आपको एल एन का इस्तेमाल करना है। आपके पास अगर सिंगल एक लाइन का मैसेज है तो आप उसमें एल एन का इस्तेमाल नहीं करके भी काम को कर सकते हो। System dot out dot print, देखिए ये थोड़ा सा डिफरेंट टाइप ऑफ हम प्रिंट का बता रहे हैं बात कि system dot out dot print एक हमारा यहाँ से यहाँ, यहाँ तक मैसेज है, ये टोटल जो है ये हमारा मैसेज है और ये जो p दिख रहा है आपको ये एक वेरिएबल है। सपोज कर लीजिए p का वैल्यू, p का वैल्यू है 4, p का वैल्यू कितना है 4 है। आपको p को प्रिंट करना है तो लिख रहे हैं the sum of two number is, तो ये the sum of two number जो है ये एज इट इज स्क्रीन पर प्रिंट हो जाएगा। और सपोज ये p का वैल्यू यहाँ 45 लिया गया था इसीलिए 45 प्रिंट हुआ है। तो अगर हम सपोज कर लेते हैं कि p का वैल्यू 45 है तो देखें पहला वाला जो भी स्टेटमेंट है वो एज इट इज प्रिंट हो गया, the sum of two numbers equal to. देखो ये डबल ब्रैकेट के अंदर में है, डबल कोट से अंदर में है, इसलिए वो जैसा है वैसा ही प्रिंट हो जाएगा। बट बात जब करते हैं हम लोग p का, ये p क्या है बेसिकली, ये p तो एक वेरिएबल है और उस वेरिएबल के अंदर में समथिंग कोई वैल्यू स्टोर है और वो वैल्यू हमारा है 45, तो वो स्क्रीन पे एज इट इज प्रिंट हो जाएगा। तो उम्मीद करेंगे ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर आप इस वीडियो को देख के बहुत कुछ सीख रहे हैं तो इस वीडियो को डेफिनेटली लाइक करिए और अपने दोस्तों में शेयर करिए। और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and good bye.